Hello friends, मेरा नाम है प्रियांका और मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube चैनल पे आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करूंगी डेली बोले जाने वाले संटेंस हो सकता है वो आपके लिए यूसफुल हो अगर संटेंस यूसफुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट जरूर करें आज मुझे बहुत से काम करने हैं इसके लिए हम बोलेंगे I have to do lots of work today कई बार हम बोलते हैं कि आज मैं बहुत बिजी हूँ आज मुझे बहुत से काम करने हैं I have to do lots of work today मुझे फिर से देर हो गई I am late again ओफिस जाने के लिए daily हमसे लेट हो जाता है तो हम बोलते हैं मुझे आज फिर से देर हो गई I am late again मैं इस समय व्यस्त हूँ I am busy at this moment कोई हमसे किसी काम के लिए बोलता है तो हम बोलते हैं मैं इस समय busy हूँ तो उसके लिए हम बोलेंगे I am busy at this moment इसे हाथ मत लगाना Don't touch it दो पैहर का समय था It was midday देखो वहाँ कौन है Look who is there जब हमें बोलना है कि देखो वहाँ कौन है उसके लिए हम बोलेंगे Look who is there किर्प्या सुनिए Please listen किर्प्या सुनिए Please listen इश्वर आपका भला करे God bless you जब हम किसी को बोलते हैं कि इश्वर आपका भला करे तो उसके लिए हम बोलेंगे God bless you संभल कर चलो Walk carefully किर्प्या उससे कुछ ना कहें Please don't tell him anything किर्प्या उससे कुछ ना कहें के लिए हम बोलेंगे Please don't tell him anything इसे टेबल पे रख दो Put it on the table मैं अपनी गलती मानता हूँ Admit my mistake देखो वहां कौन है Where मेरे खिलाफ है He is against me मेरी चिंता मत करो Don't worry about me हर काम सही समय पर करो Do every work at the right time यह हम बच्चों से बोलते हैं हर काम सही समय पर करो Do every work at the right time अब मैं क्या करूँ Now what I do मैं अब ठक गई Now I am tired So अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो और यह sentence आपके लिए कहीं से भी helpful रहे हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुल ना भूलें Please don't forget subscribe, like, comment and share Thank you, thank you for watching